Kp3 Geographic channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आइए भारत लोग और अर्थव्यवस्था की इस पुस्तक के दसवें अध्याय परिवहन तथा संचार के बारे में अध्ययन करते इस अध्याय में सड़क परिवहन, जल परिवहन, रेल परिवहन, वायु परिवहन और पाइपलाइन परिवहन के बारे में हम लोग अध्ययन देखते हैं। संचार जाल। संचार जाल को या कह लीजिए संचार सेवाएँ को हम इस प्रकार समझ सकते हैं कि सृष्टि के प्रारंभ में संचार की कोई व्यवस्था नहीं थी। लोगों ने ढोल बजाकर, आग जलाकर या कबूतरों के माध्यम से संदेश भेजने शुरू किए, जो आधुनिक युग आते आते संचार जाल में बदल गए। सम्राट और शासक घोड़े और ऊँटों के द्वारा हर कार्य भेजकर संदेश पहुंचाते थे और इस प्रकार डाक, तार तथा टेलीफोन ने संचार जाल को विश्व भर में फैला दिया। विज्ञान और प्रौद्योगिकी ने कंप्यूटर तथा दूरदर्शन का आविष्कार कर दूरसंचार के क्षेत्र में क्रांति ही कर डाली और इस प्रकार से संचार के साधनों से आशय उस व्यवस्था से है जिसके द्वारा तथ्य, विचार तथा संदेश एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजे जाइए और अच्छे तरीके से समझने का प्रयास करते हैं। जिन माध्यमों से संदेश या समाचार दूसरे देशों को पहुंचाए जाते हैं, उन्हें संचार सेवाएँ कहते हैं। और इस प्रकार से किसी राष्ट्र के जीवन के संचालन में संचार साधन महत्वपूर्ण होते हैं। यदि संचार प्रणाली ठप हो जाती है तो देश की अर्थव्यवस्था भी प्रभावित हो। टेलीफोन, डाक तार, फैक्स एवं टेलेक्स संचार के प्रमुख साधन हैं।
और इस प्रकार से समाचार पत्र एवं पत्रिकाएँ, ईमेल, फैक्स तथा उपग्रह सेवाएँ भी संचार के प्रमुख साधन हैं। इस प्रकार आगे हम लोग देखेंगे कि आज इलेक्ट्रॉनिक्स माध्यम इतने सशक्त हो गए हैं कि लोग घर बैठे बैठे ही ईमेल के द्वारा अपना संदेश मुद्रित रूप में भेज सकते हैं और तुरंत प्राप्त कर सकते हैं। संचार के साधनों द्वारा अंतर्राष्ट्रीय बाज़ारों में होने वाले उतार चढ़ाव, युद्ध की ताज़ा स्थिति और जानकारी हमें तुरंत हो जाती है। और इस प्रकार से देश के आर्थिक विकास में संचार साधनों का विशेष महत्व है। इसलिए संचार के साधन किसी भी देश की अर्थव्यवस्था की जीवन रेखाएँ हैं। और आइए आगे देखते हैं भारत में संचार सेवाएँ। Means of communication in India. Bharat में तीन प्रकार की संचार सेवाएँ हैं, जिनमें पहला है डाक तार सेवाएँ, पोस्ट एंड टेलीग्राफ सर्विसेज, और दूसरा है इलेक्ट्रॉनिक माध्यम या जनसंचार, electronic media and public communication, और तीसरा है मुद्रण माध्यम या कह लीजिए प्रिंटिंग मीडिया। आइए आगे देखते हैं। पहला है जनसंचार तंत्र। जनसंचार तंत्र में जो पहला है वो है डाक तार सेवाएँ, पोस्ट एंड टेलीग्राफ सर्विसेज। आइए इसको समझने का प्रयास करते हैं। भारत के सभी नगरों एवं गांवों में संचार की सुविधाएँ उपलब्ध कराना अत्यंत कठिन कार्य है। और इस प्रकार से भारत का डाक विभाग डाक व तार द्वारा संदेश भेजने की सुविधाएँ उपलब्ध कराता है। और भारत के डाक विभाग में नौ लाख व्यक्ति काम करते हैं। और इस प्रकार से स्वतंत्रता के समय भारत में डाकघरों की संख्या तेईस हज़ार तीन सौ चौवालीस थी।
जिनमें उन्नीस हज़ार एक सौ चौरासी ग्रामीण क्षेत्रों और चार हज़ार एक सौ साठ शहरी क्षेत्रों में थे, जबकि इकतीस मार्च 2009 तक देश में एक लाख पचपन हज़ार पंद्रह डाकघर थे और इनमें से एक लाख उनतालीस हज़ार एक सौ चौवालीस ग्रामीण क्षेत्रों में और पंद्रह हज़ार आठ सौ इकहत्तर शहरी इलाकों में।
इस
प्रकार भारत विश्व का सबसे बड़ा डाक नेटवर्क देश है। भारत में संचार मंत्रालय द्वारा डाक कार्य शीघ्र निपटाने के लिए पिन कोड संख्या जो छः अंकों में होती है, शुरू की। इस प्रकार से आगे हम लोग देखेंगे कि डाक विभाग देश भर में डाक पत्रों, चिट्ठियों के वितरण की व्यवस्था कराता है।
और की।
शीघ्र समाचार डाकघर द्वारा तार से भेजे जाते हैं। टेलीफोन या दूरभाष भी शीघ्र संदेश भेजने का साधन है। 2004-5 के अंत तक भारत टेलीफोनों की संख्या के आधार पर दुनिया में दसवां सबसे बड़ा दूरसंचार नेटवर्क वाला देश बन गया है। और इस प्रकार से 30 अप्रैल 2005 को इसके नेटवर्क में नौ दशमलव नौ दो करोड़ टेलीफोन कनेक्शन और इक्कीस दशमलव पाँच लाख सार्वजनिक टेलीफोन थे। और इस प्रकार हम आगे देखेंगे कि देश में सेलुलर फ़ोनों की संख्या चार दशमलव दो एक करोड़ है। अब एसटीडी एवं आईएसडी सुविधा से जनता को देश विदेश में फ़ोन करने की सुविधा है और इस क्षेत्र में कंप्यूटर के प्रयोग के कारण फ़ोन सेवाओं का स्तर ऊँचा हो गया है। और इस प्रकार से आगे हम देखेंगे कि वर्तमान में देश के 200 नगरों में टेलेक्स सुविधा उपलब्ध है तथा इलेक्ट्रॉनिक्स मेल, ईमेल की सुविधा का तेज़ी से प्रसार हो रहा है।
और 1986 में विदेश संचार निगम बनाया गया, जो देश की अंतर्राष्ट्रीय संचार सेवा का कार्य करता है। और आगे हम लोग देखेंगे, दूसरा है रेडियो। आइए इसको जानने का प्रयास करते हैं। भारत में रेडियो का प्रसारण सन 1923 में रेडियो क्लब ऑफ बॉम्बे द्वारा प्रारंभ किया गया था। 1930 में इंडियन ब्रॉडकास्टिंग सिस्टम के अंतर्गत इस लोकप्रिय संचार माध्यम को अपने नियंत्रण में ले लिया। 1936 में इसे ऑल इंडिया रेडियो और उन्नीस सौ सत्तावन में आकाशवाणी में बदल दिया। इस प्रकार आगे हम देखेंगे कि ऑल इंडिया रेडियो सूचना, शिक्षा एवं मनोरंजन से जुड़े विभिन्न प्रकार के कार्यक्रमों को प्रसारित करता है। और आगे हम देखेंगे कि विशिष्ट अवसरों जैसे संसद तथा राज्य विधानसभाओं के सत्रों के दौरान विशेष समाचार बुलेटिनों को भी प्रसारित किया जाता है। और अब आगे तीसरा है टेलीविज़न। आइए इसको भी हम जानने का प्रयास करते हैं। टेलीविज़न प्रसारण एक अत्यधिक प्रभावी दृश्य श्रव्य माध्यम के रूप में उभरा है। प्रारंभिक दौर में टीवी सेवाएँ केवल राष्ट्रीय राजधानी तक सीमित थी, जहाँ इसे उन्नीस सौ उनसठ में प्रारंभ किया गया था। और 1972 के बाद कई अन्य केंद्र चालू हुए। आगे हम देखेंगे कि सन 1976 में टीवी को ऑल इंडिया रेडियो एआईआर में विभाजित कर दिया गया और इसे दूरदर्शन के रूप में एक पहचान दी गई। और इस प्रकार से इनसेट वन ए राष्ट्रीय टेलीविज़न डी डी वन के चालू होने के बाद समूचे नेटवर्क के लिए साझा राष्ट्रीय कार्यक्रमों की शुरुआत की गई और इन्हें देश भर के पिछड़े और सुदूर ग्रामीण क्षेत्रों तक विस्तारित किया और इस प्रकार से अब हम आगे देखेंगे, चौथा पॉइंट है मुद्रण माध्यम या कह लीजिए प्रिंटिंग मीडिया। आइए देखते हैं। समाचार पत्र एवं अन्य पत्रिकाएँ जो दैनिक, साप्ताहिक, पाक्षिक एवं मासिक रूप से प्रकाशित की जाती हैं। प्रमुख मुद्रण माध्यम है। वर्ष 2003 से 2004 के लिए प्रेस पंजीयक द्वारा दी गई रिपोर्ट के अनुसार 2008-9 तक पंजीकृत समाचार पत्रों, पत्रिकाओं की कुल संख्या तिहत्तर हज़ार एक सौ छियालीस थी, जिसमें दैनिक समाचार पत्र, साप्ताहिक पत्र, पाक्षिक एवं मासिक पत्र, पत्रिकाएँ प्रकाशित होती हैं। इस प्रकार से ये देश की जनता, सरकार, व्यापार व उद्योग के बीच विचारों एवं संदेशों के आदान प्रदान के प्रभावी माध्यम। इस प्रकार आगे हम देखेंगे, दूसरा है वैयक्तिक संचार तंत्र।
और माध्यम है।
आइए इसे समझने का प्रयास करते हैं। व्यक्तिगत अधिकार में प्रयुक्त होने वाले संचार के उपकरण वैयक्तिक संचार तंत्र कहलाते हैं। इनमें सबसे प्रभावशाली उपकरण इंटरनेट है। इसका उपयोग नगरीय क्षेत्रों में सर्वाधिक किया जाता है। इसके द्वारा ईमेल भेजकर ज्ञान और संदेश का प्रसारण क्षण मात्र में समूचे विश्व में किया जा सकता है। यह ई कॉमर्स तथा मौद्रिक लेन देन में अधिक प्रयुक्त किया जाता है। अब हम लोग आगे देखेंगे कि इंटरनेट विविध प्रकार की विस्तृत जानकारी के आंकड़ों का विशाल केंद्रीय भंडार है, जो ईमेल के द्वारा कम खर्च तथा अल्प समय में सूचनाओं को प्रेषित करने में सक्षम है। साइबर कैफ़ों की बढ़ती संख्या इसका प्रत्यक्ष कर आगे हम लोग देखेंगे उपग्रह संचार।
प्रमाण है।
आइए इसको समझने का प्रयास करते हैं। उपग्रह संचार एक नवीनतम संचार विधा है। आकाश में कृत्रिम उपग्रह पृथ्वी की कक्षा में स्थापित करके जो संदेश प्रसार की व्यवस्था की जाती है, वह उपग्रह संचार के नाम से जानी जाती है।
उपग्रह
संचार आर्थिक और सुरक्षा की दृष्टि से सर्वोत्तम है। इसका उपयोग प्राकृतिक आपदाओं की निगरानी तथा अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं की चौकसी के लिए किया जाता है। और इस प्रकार से भारत में इसके दो स्वरूप हैं, जिसमें पहला है इंडियन नेशनल सैटेलाइट सिस्टम जिसे इनसेट कहा जाता है। और दूसरा है Indian remote sensing satellite system I R S है।
से कहा जाता
और इस प्रकार से अब हम आगे देखेंगे कि इनसैट की स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में हुई थी और यह एक बहुउद्देशीय उपग्रह प्रणाली है जो दूरसंचार, मौसम विज्ञान संबंधी अवलोकनों तथा विभिन्न अन्य आंकड़ों एवं कार्यक्रमों के लिए और इस प्रकार से आगे हम देखेंगे आईआरएस प्रणाली मार्च 1988 में रूस के बैकानूर से आईआरएस वन ए के प्रक्षेपण के साथ आरंभ हो गई थी।
उपयोगी है।
इस प्रकार से भारत ने भी अपना स्वयं का प्रक्षेपण वाहन पी एस एल वी या कह लीजिए पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल विकसित उपग्रह अनेक वर्णक्रमीय स्पेक्ट्रल बैंड समूह को एकत्रित करते हैं और इस प्रकार से विविध उपयोगों हेतु भू स्टेशनों पर संप्रेषित करते हैं।
ये किया।
इस प्रकार आगे हम देखेंगे कि हैदराबाद स्थित national remote sensing centre N R S C आंकड़ों के अधिग्रहण एवं प्रक्रमण की सुविधा उपलब्ध कराती है और प्राकृतिक संसाधनों के प्रबंधन के लिए ये बहुत उपयोगी होते हैं। और इस प्रकार से उप उपग्रह संचार आंकड़ों के अधिग्रहण तथा परिक्रमण और प्राकृतिक संसाधनों के प्रबंधन में बहुत उपयोग। आगे हम लोग देखेंगे संचार साधनों का महत्व इम्पोर्टेंस ऑफ़ कम्युनिकेशन आइए देखते हैं।
उपयोगी है।
संचार के साधनों का हमारे जीवन में बहुत महत्व है, जिसका वर्णन इस प्रकार है। नंबर एक है, संचार के साधनों में दूरदर्शन एवं रेडियो से लोगों का मनोरंजन शिक्षा भी ग्रहण करते हैं।
लोग होता है।
अगला है, संचार साधन लोगों को जागरूक बनाने का सबसे प्रभावी माध्यम है। नेक्स्ट है, संचार के साधन पिछड़े क्षेत्रों के विकास में मददगार होते हैं। नेक्स्ट है, संचार के माध्यमों में उपग्रह सेवाओं से मौसम संबंधी जानकारी हो जाती है, जिससे यातायात एवं कृषि में होने वाली क्षति कम हो गई है। इस प्रकार आगे हम लोग देखेंगे, अगला पॉइंट है पांचवा, संचार माध्यम लोगों को वैज्ञानिक तकनीकी का ज्ञान कराते हैं। और नेक्स्ट है, संचार के साधनों से वाणिज्यिक एवं व्यापार के कार्यों में सहायता मिलती है। नेक्स्ट है, संचार साधन राष्ट्रीय एकता में सहायक होते हैं। संचार साधन देश की अर्थव्यवस्था को मजबूती प्रदान करते हैं और संचार साधनों द्वारा विचारों का आदान प्रदान भी आसान हो गया है।
और इस
इस प्रकार से अंतिम है, वर्तमान समय में संचार के साधनों द्वारा सर्वेक्षण, विज्ञापन, चेतावनी, सलाह भी दी जाने लगी है। इसके द्वारा महामारियों पर भी काबू पा लिया जाता। इस प्रकार से आज हम लोगों ने भारत लोग और अर्थव्यवस्था की इस पुस्तक के दसवें अध्याय के संचार सेवाओं के बारे में हम लोगों ने अध्ययन किया। आज यहीं तक, बहुत बहुत धन्यवाद।